Sabarmati Online Classes में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम class_12_physics के अंतर्गत इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल यानी कि सिद्धांत देखेंगे। हाइगेंस की द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत तो बोर्ड पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अन्य जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, जो टॉपिक है, नीचे प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा देखने को। कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जहां से आप प्लेलिस्ट में आसानी से पहुंच पाएंगे। तो चलिए देखते हैं हाइगेंस की द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत। तो सबसे पहले जान लेते हैं हाइगेंस का सिद्धांत क्या कहता है। हाइगेंस का कहना है कि जो प्रकाश होता है ना, ये तरंगों के रूप में चलता है। प्रकाश किस रूप में चलता है? तरंग के रूप में चलता है। तो प्रश्न ये बना कि जो प्रकाश है ये तो निर्वात में चलता है। अगर प्रकाश जो है हमारा तरंग के रूप में चलता है तो निर्वात से कैसे आ जाता है? क्योंकि जो हमारी तरंगे होती हैं इनको चलने के लिए माध्यम की ज़रूरत होती है। तरंग को चलने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? माध्यम की। और अगर प्रकाश तरंग है तो इसको भी चलने के लिए माध्यम की ज़रूरत पड़ेगी, यानी किसी माध्यम की आवश्यकता होगी। लेकिन प्रकाश तो निर्वात से आ जाता है। तो ये क्वेश्चन बना यहाँ पर। तो हाइगेंस ने कहा कि संपूर्ण ब्रह्मांड में एक माध्यम मौजूद है। वो माध्यम क्या है? ईथर माना था हाइगेंस ने। क्या माध्यम माना था? ईथर माना था। इनका मानना था कि जो ईथर होता है ना, इसका भार कम होता है, घनत्व कम होता है, संपूर्ण ब्रह्मांड में ये माध्यम के रूप में मौजूद है, यानी कि ईथर। तो यहाँ पर हाइगेंस ने अपना द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत दिया। इन्होंने बताया कि जो प्रकाश होता है वो तरंगों के रूप में चलता है। तो चलिए देखते हैं हाइगेंस का क्या कहना है। हाइगेंस ने किसी माध्यम में तरंगों के संचरण, संचरण मतलब होता है चलने के लिए, तरंगों के संचरण के लिए एक सिद्धांत दिया। इसी के आधार पर प्रकाश, क्या चीज़? प्रकाश व ध्वनि तरंगे संचरित होती है, यानी जो प्रकाश तरंगे हैं और जो ध्वनि तरंगे हैं वो हाइगेंस के सिद्धांत के अनुसार ही संचरित होती हैं। इस सिद्धांत को हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत कहते हैं। यानी कि हाइगेंस ने प्रकाश और ध्वनि से संबंधित तरंग सिद्धांत दिया, जिसे हाइगेंस के तरंग सिद्धांत कहते हैं। तो यहाँ पर द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत हम लोग देखेंगे। तो द्वितीयक सिद्धांत के मुख्यतः तीन बिंदु हैं। कितने बिंदु हैं? तीन बिंदु हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले इसे हम रफली समझ लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास होगा क्या, एक सोर्स होता है। तो यहाँ पर हम एक सोर्स बना लेंगे, इसे हम बोल देंगे एस, यानी कि यहाँ से प्रकाश निकलेगा, ये हमारा स्रोत है। तो यहाँ से जब प्रकाश की किरण निकलेगी तो प्रकाश जो है वो चारों दिशाओं में जाएगा। प्रकाश की किरण क्या होगी, यहाँ से निकलेगी तो चारों दिशाओं में जाएगी। तो जब प्रकाश की किरण हमारी आगे जाएगी तो प्रकाश जो है वो तरंग के रूप में जाएगा। किस रूप में जाएगा? तरंग के रूप में जाएगा। तो माध्यम में होगा क्या, जब प्रकाश जाएगा तो यहाँ माध्यम में जो कण मौजूद हैं, माध्यम में जो कण मौजूद है ना, ये गतिशील हो जाएंगे। तो जब प्रकाश तरंग के रूप में गतिशील होता है तो माध्यम में जो कण होते हैं, यानी प्रकाश संचरित होगा तो माध्यम में जो कण मौजूद हैं वो भी गतिशील हो जाते हैं। कण क्या हो जाते हैं? गतिशील हो जाते हैं। तो यदि मान लें कि किसी माध्यम में यहाँ पर कण है और ये समान कला में यानी एक ही दिशा में गतिशील हुए हैं, तो समान कला में यदि सारे कण गतिशील हो रहे हैं तो ये जो पथ है ना, जहाँ पर ये कण मौजूद हैं, उसे तरंगाग्र बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं? तरंगाग्र। तो यही यहाँ पर हम लोग फर्स्ट पॉइंट में देखते हैं। फर्स्ट पॉइंट कहता है कि जब किसी माध्यम में कोई तरंग उत्पन्न की जाती है, किसी माध्यम में हमने क्या किया, कोई तरंग उत्पन्न किया, तो माध्यम के सभी कण कंपन करने लगते हैं। यानी कि यहाँ पर ये हमारा स्रोत है, यहाँ से हम प्रकाश उत्पन्न करेंगे, प्रकाश यहाँ से संचरित होगा, तो यहाँ पर माध्यम में जितने कण मौजूद हैं ये सभी कण क्या हो जाएंगे, गतिशील हो जाते हैं। तो एकदम आसानी से आपको समझ में आ गया होगा कि जब किसी माध्यम में, किसी माध्यम में कोई तरंग जो है वो उत्पन्न की जाती है या संचरित की जाती है, तो उस माध्यम के जो कण होंगे ना वो कंपन करने लगते हैं। कण, कण क्या करने लगते हैं? कंपन करने लगते हैं, वो गतिशील हो जाते हैं। और ऐसा पथ यानी कि ऐसा रास्ता जिस पर उपस्थित माध्यम के सभी कण, यानी कि हमने एक पथ ले लिया, ये हमारा पथ है ए से लेकर के बी, यहाँ पर रेड लाइन आपको दिख रही होगी, ये वक्र के रूप में ए से लेकर के बी, ये हमारा पथ है। और यहाँ पर इस प्रकार से ये कण मौजूद है, ये पहला कण है, ये दूसरा कण है, ये तीसरा कण है, ये चौथा है और ये पांचवा है। इस प्रकार से पांच कण आप लोगों को प्रदर्शित हो रहे हैं। तो जो यहाँ पर कण है ना, माध्यम में एक पथ है और उस पथ पर उपस्थित जो कण हैं ये समान कला में है, यानी कि सभी एक ही डायरेक्शन में ऐसे गतिशील हैं। तो माध्यम में जो कण है ना वो अगर एक ही कला में है, एक ही कला में कंपन कर रहे हैं, तो ये जो पथ है ए से लेकर के बी तक, ये रेड कलर में जो पथ है इसी को हम बोलेंगे तरंगाग्र। इसको क्या बोलेंगे? तरंगाग्र। तो पहला पॉइंट कहता है कि जब किसी माध्यम में कोई तरंग उत्पन्न की जाती है तो माध्यम के सभी कण कंपन करने लगते हैं और ऐसा पथ जिस पर उपस्थित माध्यम के सभी कण, किसके कण? माध्यम के सभी कण समान कला में कंपन करते हैं, तो उस पथ को हम लोग बोलते हैं तरंगाग्र। क्या बोलते हैं? तरंगाग्र। तो आप एग्जाम में भी ऐसे हाईलाइट कर लेंगे तरंगाग्र को, तो उसे हम लोग बोलते हैं तरंगाग्र, यानी उस पथ को हम लोग बोलेंगे तरंगाग्र। पहला पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। सेकंड पॉइंट देखते हैं। सेकेंड पॉइंट हमारा ये कहता है कि ये जो हमने तरंगाग्र देखा है ए से बी, इस तरंगाग्र पर ये जो पांच कण हमने दर्शा रखे हैं ना, ये सभी कण क्या करते हैं, स्रोत की तरह काम करेंगे। जैसे पहले हमारा स्रोत एस था, अब ये जो तरंगाग्र पर हमारे कण मौजूद हैं एक से लेकर पाँच तक, ये कण जो है ना ये स्रोत का काम करने लगते हैं। किसका काम करेंगे? स्रोत का काम करने लगते हैं और इनसे कुछ तरंगे निकलती हैं, यहाँ से तरंगे आगे जाएंगी, तो जो आगे तरंगे जाएंगी ना इनको हम लोग बोलेंगे द्वितीयक तरंगिकाएं। इनको क्या बोलेंगे? द्वितीयक तरंगिकाएं। तो वही यहाँ पर सेकंड पॉइंट कहता है कि तरंगाग्र पर स्थित प्रत्येक कण, जैसे हमारा यहाँ पर तरंगाग्र है, इस पर उपस्थित कण एक से लेकर पाँच तक हैं, तो तरंगाग्र पर उपस्थित स्थित प्रत्येक कण एक नए तरंग स्रोत की तरह व्यवहार करता है। किसकी तरह? नए तरंग के स्रोत की तरह व्यवहार करता है, जिससे सभी दिशाओं में नई तरंगें निकलेंगी। अब भाई ये स्रोत है तो यहाँ से भी सभी दिशाओं में ऐसे तरंगें निकलने लगती हैं, तो जिससे क्या होगा, सभी दिशाओं में तरंगें निकलने लगती हैं। इन तरंगों को द्वितीयक तरंगिकाएं या द्वितीयक तरंगे कहते हैं। इनको क्या बोलते हैं? द्वितीयक तरंगे कहते हैं। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि द्वितीयक तरंगे किसे कहते हैं। तो जब तरंगाग्र पर उपस्थित प्रत्येक कण नए तरंग स्रोत का काम करने लगता है तो उससे जो तरंगें निकलती हैं सभी दिशाओं में, उसे हम बोलते हैं द्वितीयक तरंगें। क्या बोलते हैं? द्वितीयक तरंगे बोलते हैं। अब यहाँ से जो तरंगें निकलेंगी इन बिंदुओं से, इन तरंगों की चाल क्या होगी? तो इन तरंगों की चाल होती है वी। क्या होती है? चाल वी होती है। और जो हमारा प्रकाश स्रोत एस है ना, यहाँ से जो तरंगें निकली थी इनकी भी चाल वी ही थी, यानी दोनों की चाल क्या होती है? समान होती है, बराबर चाल से आगे की ओर ये तरंगें बढ़ती हैं। तो यहाँ एस से जो तरंगें निकली थी इनको प्राथमिक तरंग बोलते हैं, और जो हमारी एक दो तीन चार पाँच ये इस जो कण हैं यहाँ से जो तरंगें निकली हैं इनको हम लोग बोलते हैं द्वितीयक तरंगें। तो प्राथमिक तरंगें और द्वितीयक तरंगें इन दोनों की चाल बराबर होती है। तो दूसरे पॉइंट में हम बताते हैं कि तरंगाग्र पर स्थित प्रत्येक कण एक नए तरंग स्रोत की भांति व्यवहार करता है, यानी एक नए तरंग स्रोत की तरह काम करेगा वो, जिससे क्या होगा, सभी दिशाओं में नई तरंगें निकलेंगी और इन नई तरंगों के हम लोग क्या बोलेंगे, द्वितीयक तरंगे कहते हैं। इन तरंगों की चाल यानी कि द्वितीयक तरंगों की जो चाल है ना, वो प्राथमिक यानी जो मूल तरंगे थी, प्राथमिक तरंगों की चाल v के बराबर होती है। तो सेकंड पॉइंट भी आप लोगों को आसानी से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट देखते हैं। थर्ड पॉइंट है यहाँ पर कि जो हमारी द्वितीयक तरंगिकाएं हैं, इसे हम लोग रफ में समझ लेते हैं। तो यहाँ पर हम जिस प्रकार से इस प्रकार से तो यहाँ पर हमने जो तरंगाग्र बनाया है इसमें हम लोग कण बना लेते हैं इस प्रकार से। तो ये हमारे छोटे-छोटे इसमें कण हो जाएंगे। तो तरंगाग्र पर उपस्थित ये क्या हो गए, कण हो गए। अब ये कण आगे की ओर जाएंगे, कण क्या होंगे, यहाँ से आगे की ओर जाएंगे। तो हम नापेंगे कि कण कितनी दूरी गया है। तो भाई जो हमारा कण है ना, इसकी चाल वी है। चाल क्या है, इसकी चाल हो गई है वी, और हमने मान लिया टी समय लगेगा इसको कुछ दूरी आगे जाने पर, तो समय कितना लगा टी। तो टी समय बाद, ध्यान दीजिएगा, टी समय बाद जो हमारे तरंगाग्र पर कण हैं, टी समय बाद जो तरंगाग्र पर कण हैं, इनसे जो तरंगें निकलेंगी वो कितनी दूरी जाएंगी ये निकालने वाले हैं। क्या निकालने वाले हैं, कितनी दूरी आगे जाएंगी ये निकालने वाले हैं। तो हमारा फार्मूला होता है चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। चाल बराबर दूरी बटे समय। तो यहाँ से हमें दूरी निकालना है, समय यहाँ भाग में है तो बराबर के दूसरी साइड जाएगा तो गुणा में जाएगा। तो यहाँ से हो जाएगा चाल गुणे समय, चाल गुणे समय किसके बराबर हो जाएगा? दूरी के। तो यहाँ पर हम दूरी निकाल रहे हैं तो हमारी दूरी आ जाएगी यहाँ से, चाल हमने v माना है, समय t लगा है तो दूरी आ गई vt, यानी vt दूरी पर तरंग हमारा आगे बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर vt दूरी का त्रिज्या मान करके हम एक वृत्त खींचते हैं। Vt दूरी का यहाँ पर कितनी दूरी लेंगे? Vt दूरी की त्रिज्या मान करके यहाँ पर हम वृत्त खींचते हैं। इसी प्रकार से जो अगला कण है वहाँ से भी vt दूरी की त्रिज्या मान करके वृत्त खींचेंगे, अगला कण वहाँ से भी vt दूरी मान करके हम वृत्त खींचेंगे। तो इस प्रकार से हम लोग वृत्त बना लेते हैं। तो अब इसे हम फिगर के माध्यम से समझते हैं। तो ये हमारा फिगर है, इसमें जो पहला कण ए है यहाँ पर हमने vt दूरी की त्रिज्या मान करके एक वृत्त खींचा। उसी प्रकार से हमने जो कण हमारा दो है उसमें भी हमने vt दूरी की त्रिज्या मान करके वृत्त खींचा। तीसरे से चौथे से पांचवें से इसी प्रकार से हमने त्रिज्या खींच ली। अब हमने किया क्या, जो हमने त्रिज्या खींची है इन सभी त्रिज्याओं को स्पर्श करता हुआ एक वृत्त खींचते हैं। यहाँ पर इनको स्पर्श करता हुआ एक आवरण बना लेते हैं। तो जो आवरण होगा ना वो तरंगाग्र की नई स्थिति को प्रदर्शित करता है। भाई पहले तरंगाग्र कहाँ था? ए बी, ए बी हमारा तरंगाग्र था। अब ये तरंगाग्र आगे बढ़ गया है, तो आगे बढ़ के कहाँ गया है, इसको हम बोलेंगे ए डैश से स्पर्श करता हुआ जो आवरण आया है यहाँ पर, इसे हम लोग बोलेंगे बी डैश। तो अब हमारा जो नया तरंगाग्र आया है ना वो हो गया है ए डैश बी डैश। क्या हो गया है? ए डैश बी डैश। तो वही यहाँ पर हम बताते हैं कि द्वितीयक तरंगिकाओं का आवरण, द्वितीयक तरंगिकाओं का क्या चीज? आवरण या उन्हें स्पर्श करते हुए खींचा गया पृष्ठ, यानी हमने एक पृष्ठ खींचा है जो द्वितीयक तरंगिकाओं को स्पर्श करता हुआ जाएगा। तो जो पृष्ठ खींचा है वो तरंगाग्र की नई स्थिति को प्रदर्शित करता है, यानी वो बता रहा है कि अब तरंगाग्र यहाँ आ गया है, ए डैश बी डैश पर आ गया है, तरंगाग्र की नई स्थिति को प्रदर्शित करता है। अब हाइगेंस का कहना है, हाइगेंस के अनुसार जो हमारा चित्र है इसमें जो ए डैश बी डैश है, फिगर में देखिएगा, जो ए डैश यहाँ से ले करके ये स्पर्श करते हुए जो आई है यहाँ पर पृष्ठ बी डैश तक, तो जो ए डैश बी डैश है ना ये नए तरंगाग्र है। ये क्या है? नया तरंगाग्र है। लेकिन ध्यान रखना यहाँ पर ये कि इसके पीछे हमारे तरंगाग्र ए बी के पीछे भी तो स्पर्श करते हुए हम रेखा खींच सकते हैं, तो इसको नाम देंगे ए डबल डैश और यहाँ पर बी डबल डैश। तो जो ए डबल डैश और बी डबल डैश ये पीछे वाली स्पर्श करती हुई रेखा है, ये तरंगाग्र नहीं कहलाएगी हाइगेंस के अनुसार। हाइगेंस के अनुसार जो आगे वाली हमारी आएगी स्पर्श करता हुआ पृष्ठ, वही नए तरंगाग्र की स्थिति होगी। तो वही तीसरे पॉइंट में बताते हैं कि द्वितीयक तरंगिकाओं का आवरण या फिर उन्हें स्पर्श करता हुआ खींचा गया जो पृष्ठ है वो तरंगाग्र की नई स्थिति को प्रदर्शित करता है। और हाइगेंस का ये मानना है कि जो हमारा फिगर है उसमें जो ए डैश बी डैश है ना, नया तरंगाग्र है। ए डैश बी डैश क्या है? नया तरंगाग्र है। लेकिन इसके पीछे वाला जो भाग है, पीछे वाला भाग कौन सा है? A double dash B double dash, ये पीछे स्पर्श करता हुआ जो भाग है वो A double dash B double dash है, वो अग्रसित होने वाला भाग यानी कि तरंगाग्र का भाग नहीं है। तो ध्यान रखना कि A double dash B double dash जो भाग है, जो पृष्ठ है ना स्पर्श करता हुआ, वो हमारे तरंगाग्र का भाग नहीं है। तरंगाग्र का भाग कौन सा है? ए डैश बी डैश है। तो इस प्रकार से ये तीन पॉइंट हैं हाइगेंस की द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के, तीनों आप लोगों को आसानी से क्लियर हो गए होंगे। तो इस प्रकार से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ मिलेंगे। Thank you.